Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Class 11th Biology से अध्याय सात है यहाँ पे प्राणियों में संरचनात्मक संगठन, इसमें हम लोग परीक्षा उपयोगी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम यहाँ पे आ चुके हैं अध्याय सात प्राणियों में संरचनात्मक संगठन, परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य। ये आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। यहाँ पे पहला पॉइंट है हमारा, ऊतक किसे कहते हैं? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बहुकोशिकीय प्राणियों में समान कोशिकाओं का समूह अंतरकोशिकीय पदार्थों सहित एक विशेष कार्य करता है। कोशिकाओं का ऐसा संगठन ऊतक यानी कि टिश्यू कहलाता है। ठीक है, आगे का पॉइंट है, ऊतक को मुख्य रूप से चार प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है, जिनमें क्रमशः यहाँ पे उत्तर में हो जाएगा पहला है उपकला ऊतक, दूसरा है संयोजी ऊतक, तीसरा है यहाँ पे पेशी ऊतक तथा चौथा है तंत्रिका ऊतक। ओके, हमारा अगला पॉइंट है उपकला ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तो उत्तर हो जाएगा दो प्रकार के होते हैं, जिनमें पहला है यहाँ पे सरल उपकला तथा दूसरा है संयुक्त उपकला। ओके, आगे है यहाँ पे सरल उपकला ऊतक कितने प्रकार के होते हैं तथा कौन-कौन से हैं? तो उत्तर हो जाएगा तीन प्रकार के होते हैं, जिनमें क्रमशः शल्की उपकला, घनाकार उपकला तथा स्तंभाकार उपकला ऊतक। ठीक है, आगे है यहाँ पे शल्की उपकला ऊतक, यह एक चपटी कोशिकाओं के पतले स्तर से बनता है जिसके किनारे अनियमित होते हैं। घनाकार उपकला की बात करें तो यह ऊतक एक स्तरीय घन जैसी कोशिकाओं से बना होता है। आगे है स्तंभाकार उपकला, लंबी एवं पतली कोशिकाओं के एक स्तर का बना होता है। स्तंभाकार या घनाकार कोशिकाओं की मुक्त सतह पर पक्ष्माभ होते हैं तो इसे पक्ष्माभी उपकला कहते हैं, यानी कि सिलेटेड। ओके, आगे पॉइंट है कुछ स्तंभाकार या घनाकार कोशिकाओं में स्रवण की विशेषता होती है और ऐसी उपकला को उपकला ग्रंथिल यानी कि ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहते हैं। ठीक है, ग्लैंडुलर एपिथेलियम। अगला पॉइंट है स्रावी कोशिकाओं में स्राव के निष्कासन के आधार पर ग्रंथियों को दो भागों में विभाजित किया जाता है, जिन्हें बहिःस्रावी ग्रंथि तथा अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। ठीक है, अगला है संयुक्त उपकला एक से ज़्यादा कोशिका स्तरों यानी कि बहुस्तरित की बनी होती है और इस प्रकार स्रवण और अवशोषण में इसकी भूमिका सीमित है। उपकला और अन्य ऊतकों में तीन प्रकार की संधि यानी कि जंक्शंस पाई जाती है। ये हैं दृढ़, आसंजी एवं अंतराली संधि। अब बारी बारी से हम लोग तीनों संधियों की बात करते हैं। तो दृढ़ संधि तो पदार्थों को ऊतक से बाहर निकलने से रोकती है। आसंजी संधियों की बात करें तो पड़ोसी कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य को एक दूसरे से जोड़ने का काम करती है। यहाँ पे है अंतराली संधियों आयनों तथा छोटे अणुओं एवं कभी-कभी बड़े अणुओं के तुरंत स्थानांतरित करने में सहायता करती है। अगला पॉइंट है रक्त को छोड़कर सभी संयोजी ऊतकों में कोशिका संरचनात्मक प्रोटीन का तंतु स्रावित करती है, जिसे कोलेजन या इलास्टिन कहते हैं। संयोजी ऊतक को तीन प्रकारों में विभक्त किया गया है, जिनमें पहला है यहाँ पे लचीले संयोजी ऊतक, दूसरा है सघन संयोजी ऊतक एवं विशिष्टकृत संयोजी ऊतक, ये तीसरा हो गया। शिथिल संयोजी ऊतक में कोशिका एवं तंतु एक दूसरे से अर्धतरल आधारीय पदार्थ में शिथिलता से जुड़े रहते हैं। उदाहरण के लिए त्वचा गर्तिका ऊतक जो त्वचा के नीचे पाया जाता है। बात करते हैं वसा ऊतक की। वसा ऊतक दूसरा शिथिल संयोजी ऊतक है जो मुख्यतया त्वचा के नीचे स्थित होता है। अगला पॉइंट है यहाँ पे अभिविन्यास के आधार पर तंतु तथा तंतुकोरक सघन संयोजी ऊतक को नियमित संयोजी ऊतक तथा अनियमित संयोजी ऊतक में विभाजित किया गया है। उपास्थि, अस्थि एवं रक्त विशेष प्रकार के संयोजी ऊतक हैं। ओके, अगला पॉइंट है हमारा उपास्थि का अंतरकोशिक पदार्थ ठोस, विशिष्ट, अनम्य एवं संपीड़न रोधी होता है। हमारा अगला एक तरह से क्वेश्चन है, अस्थि क्या है? तो उत्तर हो जाएगा अस्थि खनिज युक्त ठोस संयोजी ऊतक है। इसका अनम्य आधात्री कोलेजन तंतु एवं कैल्शियम लवण युक्त होता है जो अस्थि को मजबूती प्रदान करता है।
हमारा ये भी एक तरह से क्वेश्चन ही है, रक्त क्या है? और ये सभी जो क्वेश्चन है एग्जाम में एक तरह से आते हैं और आपको भी बेनिफिट होगा। तो रक्त तरल संयोजी ऊतक होता है जिसमें जीव द्रव्य, लाल रुधिर कणिकाएं, सफ़ेद रुधिर कणिकाएं और पट्टिकाणु यानी कि प्लेटलेट्स पाए जाते हैं। रक्त मुख्य परिसंचारी तरल है जो कि विभिन्न पदार्थों के परिवहन में सहायता करता है। हमारा अगला पॉइंट है तंतु कई सूक्ष्म तंतुकों से बना होता है जिसे पेशी तंतुक यानी कि म्योफिब्रिल कहते हैं। पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तो उत्तर हो जाएगा तीन प्रकार के। पहला है यहाँ पे कंकाल पेशी, दूसरा है चिकनी पेशी और तीसरा यहाँ पे हो जाएगा हृदय पेशी। आगे की बात करें हम लोग तो कंकाल पेशी मुख्य रूप से कंकाली अस्थि से जुड़ी रहती है। चिकनी पेशी, चिकनी पेशीय ऊतक की संकुचनशील कोशिका के दोनों किनारे पतले होते हैं तथा इनमें रेखा या धारियाँ नहीं होती है। आगे की बात करें तो चिकनी पेशी का संकुचन अनैच्छिक होता है, ऐसा क्यों? ये एक तरह से क्वेश्चन टाइप का है कि चिकनी पेशी का संकुचन अनैच्छिक होता है, ऐसा क्यों? क्योंकि इनकी क्रिया विधि पर सीधा नियंत्रण नहीं होता है। आगे की बात करें हृदय पेशी, तो हृदय पेशी संकुचनशील ऊतक है जो केवल हृदय में ही पाई जाती है। तंत्रिका कोशिकाएं उत्तेजनशील कोशिकाएं हैं जो तंत्रिका तंत्र की संचार इकाई है। यहाँ पे नोट करके कुछ बात दिए गए हैं। हृदय में चारों तरह के ऊतक होते हैं। कौन कौन होते हैं? पहला है उपकला, दूसरा है संयोजी, तीसरा है पेशीय तथा यहाँ पे फोर है तंत्रिकीय ऊतक। ओके, चार तरह के हो गए। अगला है केचुआ के द्वारा उत्सर्जी मल पदार्थ को क्या कहते हैं? जो केचुआ है उसके द्वारा उत्सर्जी मल पदार्थ होता है उसे क्या कहते हैं? तो कृमि क्षिप्ति यानी कि वॉर्म कास्टिंग। ठीक है, अगला पॉइंट है फेरेटिमा व लम्ब्रिकस। फेरेटिमा एंड लम लम्ब्रिकस सामान्य भारतीय केचुए हैं। ये केचुए के प्रकार हैं फेरेटिमा व लम्ब्रिकस। ओके, आइए अब हम लोग चलते हैं अगला पॉइंट की तरफ। केचुए का शरीर लंबा और लगभग 100 से 120 समान समखंडों यानी कि मेटामर्स में बटा होता है। ठीक है, मेटामर्सेस में बना होता है, बटा होता है एक तरह से। केचुए का शरीर लंबा होता है और लगभग 100 से 120 समान समखंडों यानी कि एक तरह से ऐसे खंड में पूरा बटा होता है, ठीक है। आगे है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक परिपक्व कृमि में एक चौड़ी ग्रंथिल गोलाकार पट्टी चौदहवें से सोलहवें खंड को घेरे रहती है। इन ग्रंथिल ऊतक वाले खंडों को पर्यानिक यानी कि सिटेलम कहते हैं। ओके, अगला पॉइंट है हमारा, केचुए के शरीर का प्रथम, अंतिम एवं पर्यानिका खंडों को छोड़कर समस्त देह खंडों में एस आकार के सूक यानी कि सीट पाए जाते हैं। केचुए का शरीर एक पतली अकोशिकीय परत से ढका रहता है जिसे उपत्वचा कहते हैं। अगला है हमारा, केचुए का भोजन सड़ी गली पत्तियां और मिट्टी में मिश्रित कार्बनिक पदार्थ होते हैं। अगला पॉइंट है, आंत्र का विशिष्ट गुण 26 से 35 खंड में आंत्र की पृष्ठ सतह में आंतरिक वलन यानी कि भित्ति भंज का पाया जाता है जिसे आंत्र वलन यानी कि टाइप टाइफ्लोसोल कहते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा, केचुए में विशेष प्रकार के रसायन संवेदी अंग यानी कि स्वादग्राही टेस्टर सेप्टर होते हैं जो कि रासायनिक उद्दीपनों के लिए प्रतिक्रिया करते हैं। ये संवेदी अंग कृमि के अग्रभाग में पाए जाते हैं। हमारा अगला पॉइंट है, केचुए उभयलिंगी यानी कि हेर्माफ्रोडाइट होते हैं, अर्थात एक ही प्राणी में वृषण नर एवं अंडाशय मादा दोनों जनन अंग देखने को मिलते हैं, ठीक है, अलग अलग नहीं पाया जाता है, एक ही में पाए जाते हैं। अगला पॉइंट है हमारा, कृमि में परिवर्धन प्रत्यक्ष होता है, अर्थात लार्वा अवस्था नहीं होती है। कॉकरोच की बात करें, अब हम लोग कॉकरोच की तरफ आ चुके हैं। कॉकरोच चमकदार भूरे अथवा काले रंग के सपाट शरीर वाले प्राणी हैं। हमारा अगला पॉइंट है, समस्त संसार में ये रात्रिचर यानी कि सर्वभक्षी प्राणी हैं तथा नम जगह पर मिलते हैं। ये मनुष्यों के घर में रहकर गंभीर पीड़क एवं अनेक प्रकार के रोगों के वाहक हैं, यानी कि कॉकरोच का कोई काम नहीं है घर में, ठीक है। सामान्य वयस्क कॉकरोच जाति पेलिप्लेनेटा अमेरिकाना का चौंतीस से तिरपन मिलीमीटर लंबा तथा पंखों वाला होता है। पंख नर में उदर के आखिरी छोर से भी आगे बढ़े होते हैं, ठीक है, आगे बढ़े होते हैं।
मध्यांत्र व पश्चांत्र के संधि स्थल पर लगभग 100 से 150 पतली पीले रंग की नलिकाएं होती है, जिन्हें मैलपीगी नलिकाएं कहते हैं। ओके, आगे की बात करें तो तिलचट्टा में तंत्रिका तंत्र एक श्रेणीबद्ध खंडीय व्यवस्थित गुच्छिकाओं का बना होता है, जो अधर तल पर युग्मित यानी कि पेयर्ड अनुदैर्ध्य संयोजक से जुड़ी रहती है। आगे की बात करें तो तिलचट्टा द्विलिंगी होता है तथा दोनों लिंगों में पूर्ण विकसित जनन अंग होते हैं। अगला पॉइंट है, तिलचट्टों की बहुत सी जंगली जातियां पाई जाती है तथा इनका कोई आर्थिक महत्व नहीं है। कहने का मतलब कि तिलचट्टा से हम लोग मनुष्य को कोई भी महत्व नहीं है या कोई मतलब नहीं रखता है, तिलचट्टा रहे या ना रहे। तो मेढक वह, अब मेढक की बात करें तो मेढक वह प्राणी है जो मीठे जल तथा धरती दोनों पर निवास करता है तथा कशेरुकी संघ के एम्फीबिया वर्ग से संबंधित होता है। कौन? तो मेढक। भारत में पाई जाने वाली मेढक की सामान्य जाति राना टिग्रिना है। ओके, आगे की बात करें तो मेढक कभी पानी नहीं पीता। जी हाँ, आप लोग को यह जानकर आश्चर्य होगा कि मेढक कभी भी पानी नहीं पीता है, तो वो जीवित कैसे रहता है? तो बल्कि वह त्वचा द्वारा इसका अवशोषण करता है। मेढक का त्वचा जो है वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है, वो पानी अपने मुंह के द्वारा नहीं पीता है, ठीक है। आगे की बात करें तो पित्त रस वसा तथा अग्ना अग्न्याशयी रस कार्बोहाइड्रेटों तथा प्रोटीन का पाचन करता है। कौन? तो पित्त रस, सॉरी पित्त रस वसा तथा अग्न्याशयी रस कार्बोहाइड्रेटों तथा प्रोटीन का पाचन करता है। आगे की बात करें तो रक्त कणिकाएं हैं, तो कौन कौन से हैं? तो लाल रुधिर कणिकाएं जिसे रक्ताणु भी कहते हैं एवं श्वेत रुधिर कणिकाएं जिसे श्वेताणु भी कहते हैं एवं पट्टिकाणु को प्लेटलेट भी कहते हैं। मेढक यूरिया का उत्सर्जन करता है। जी हाँ, आपको यह भी जानकर आश्चर्य होगा कि मेढक यूरिया का उत्सर्जन करता है, इसलिए यूरिया उत्सर्जी प्राणी कहलाता है। इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि यूरिया उत्सर्जी प्राणी कौन है, तो मेढक इस सही, मेढक सही उत्तर हो जाएगा।
तो आगे की बात करें, एक परिपक्व मादा, ध्यान से दे, ध्यान देंगे आप लोग कि एक परिपक्व मादा एक बार में 2500 से 3000 अंडे दे सकती है। यस, आपको जान के ये बहुत ही आश्चर्यचकित होंगे कि एक परिपक्व मादा एक बार में 2500 से 3000 अंडे दे सकती है और इनमें बाह्य निषेचन पानी में होता है। भ्रूण परिवर्धन लार्वा के माध्यम से होता है। लार्वा टैडपोल कहलाता है। ठीक है, आगे की बात करें तो मेढक मनुष्य के लिए लाभदायक प्राणी है। आपको यह भी जान के आश्चर्य होगा कि मेढक है मनुष्य के लिए लाभदायक प्राणी है। कुछ देशों में मांसल पाद मनुष्यों द्वारा भोजन के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। जो मेढक है उसे लोग मनुष्य उसको पका के भूंज करके भी खाते हैं। ओके, कोई कोई देहात में भी सब खाते हैं या कोई कोई गुलगुलिया टाइप का जो व्यक्ति रहता है वो जो कौवे को मारता है वो छोटा छोटा मेढक पकड़ के भी खाता है, खाया जाता है, मतलब समझिए एक तरह से। ओके, वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। इसके अगले वीडियो में हम इसके Question answer की बात करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स।